ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूं। संत गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित विनय पत्रिका से संबंधित आज मैं और एक पद की व्याख्या अब करने जा रहा हूँ। इस पद में भी संत गोस्वामी तुलसीदास जी मन को राम के प्रति उन्मुख करते हैं और इसमें आत्म उद्बोधन है। इस पद में भी तुलसीदास जी ने अपने मन को यह कहकर प्रबोधित किया है कि भगवान प्रभु श्री रघुनाथ जी के भजन पूजन से ही जीवन अर्थात जन्म धन्य हो जाएगी। सबसे पहले पद देखेंगे। कबहूँ मन विश्राम न मान्यो, निस दिन भ्रमत बिसारि सहज सुख, जहँ तहँ इन्द्रियन तान्यो, जदपि विषय संग सह्यौ दुसह दुख, विषम जाल अरुझान्यो, तदपि न तजत मूढ़ ममता बस, जानत हूँ नहीं जान्यो। जन्म अनेक किए नाना विधि, कर्म कीच चित सान्यो, होई न बिमल विवेक नीर बिन, वेद पुराण बखान्यो। निज हित नाथ पिता गुरु हरि सो, हर्षि हृदय नहीं आन्यो। तुलसीदास कब तृषा जाय, सर कनतहि जन्म सिरान्यो। सबसे पहले कठिन शब्दार्थ देखेंगे। बिसारी अर्थात भूल कर, सहज सुख मतलब आत्मानंद प्रसन्नता, तान्यो तान दिया, किंच दिया, ताने बाने में उलझ उलझा दिया, किंचा तानी की है, आन्यो लाया है या धारण किया है, कनतही कोदते ही, सिरान्यो बीत गया शांत हो गया है, विश्राम आराम, वो अर्झान्यो उलझ रहता है, जानता जानत हूँ नहीं जान्यो अर्थात जानते हुए भी नहीं जानना, सान्यो सान रखा है गीला कर रखा है, बकन्यो वर्णन किया है। अब व्याख्या देखेंगे। कबहु मन विश्राम न मान्यो, निस दिन भ्रमत बिसारि सहज सुख, जह तह इंद्रियन तान्यो, अरे मेरे मन, तू कभी शांत होकर नहीं बैठा, हमेशा मतलब सदैव चंचल ही रहा। अपने सहज स्वाभाविक आनंद को भूल कर तो दिन रात विषय वासनाओं के चक्कर में पड़ा हुआ भटकता रहा। अर्थात इंद्रियों की कींचतान में तो इधर से उधर मारा मारा फिरता रहा। जदपि विषय संग सह्यो दुसह दुख, विषम जाल अरु झान्यो, तदपि न तजत मूढ़ ममता बस जानत हूँ नहीं जान्यो। यद्यपि विषय वासनाओं के चक्कर में पड़कर तूने दारुण दुख सहे और उनके कठिन जाल में फंसा रहा, तदापि इसलिए हे मूढ़ मन, तो अज्ञान के वशीभूत बना हुआ विषयासक्ति को नहीं त्यागता है। जान लेने पर भी ना समझों की भांति व्यवहार करता है। विषयों के अशुभ पक्ष को जानकर भी उनमें लिप्त है, मानो उनके अशुभ पक्ष को जानता ही ना हो। जन्म अनेक किए नाना विधि, कर्म कीच चित सान्यो, होई न बिमल विवेक नीर बिन, वेद पुराण बखान्यो। अनेक जन्मों से तू अनेक प्रकार के कर्म करता चला जा रहा है और कर्म रूपी कीचड़ में तेरा चित्त पूरी तरह से लिप्त हो गया है। वेद पुराणों का ऐसा अभिमत है कि उनका विचार यह है कि विवेक रूपी जाल से धोए बिना यह कर्म रूपी कीव नहीं धुलती है, अथवा विवेक ही इस गंदगी से छुटकारा दिला सकता है। निज हित नाथ पिता गुरु हरि सो, हर्षि हृदय नहीं आन्यो। Tulasidas कब तृषा जाए, सर कनतहि जन्म सिरान्यो। तो भगवान के प्रति अपने प्रिय स्वामी, पिता और गुरु की भांति प्रसन्न होकर कभी प्रेम नहीं किया, अर्थात तूने भगवान को कुछ नहीं समझा। यहाँ Tulasidas कहते हैं कि उस तालाब के द्वारा मेरी प्यास क्या बुझ सकेगी, जिसके खोदने में ही समस्त जीवन व्यतीत हो गया। यहाँ कहने का आशय यह है कि प्यास बुझेगी सिर्फ और सिर्फ भगवत प्रेम से, उसको मैं करना नहीं चाहता हूँ, उसके लिए नित्य कार्यक्रम बनाकर रह जाता हूँ, अमल नहीं करता हूँ। इस पद की विशेषताएं देखेंगे।
व्यक्ति यह जानते हुए भी कि उसका नाश अवश्यंभावी है तथा सांसारिक वैभव विलास मिथ्या है, नाना प्रकार के भोग विलासों में फंसा रहता है। सहज सुख दुसह दुख विमल विवेक में चकानुप्रास अलंकार है। जानत हूँ नहीं जान्यो में विरोधाभास है। अज्ञान जन्य मन की परवशता का बढ़िया मार्मिक चित्रण भी किया गया है। इस पद की और एक बार संक्षेप में मैं अर्थ बताना चाहता हूँ। तुलसीदास जी अपने मन को प्रबोधित उद्बोधन करते हुए कहते हैं कि अरे मेरे मन, तुझे एक पल को भी विश्राम करने का अवसर नहीं मिला है और तू हर समय सांसारिक माया मोह की उलझनों में फंसा रहा है। माया मोह में फंसकर नाना प्रकार के नाच नाचता रहा है। तुझे तेरी इंद्रियां चाहे जहां उसी प्रकार तानती रही हैं। जैसे वस्त्र बुनने के लिए सूत को ताना जाता है, मतलब कहने का आशय है कि जैसे कपड़ा या वस्त्र बनते सम, बुनते समय धागों को कभी इधर और कभी उधर खींचा जाता रहता है, उसी प्रकार तुझको तेरी इंद्रियां इधर उधर खींचती रही हैं। अरे मन, यद्यपि विषय भोग में फंसकर तूने बड़े दुख भोगे हैं और तू कठिन सांसारिक जाल में ग्रस्त है, फिर भी अरे मूर्ख मन, तू ममत्व भाव के कारण उसे त्याग नहीं पाता है और जानकर भी अनजान बना रहता है। यहाँ तुलसीदास कहना चाहते हैं कि सांसारिक भोग विलासों को निस्सार जानते हुए भी तू उनमें फंसा रहता है। अरे मूर्ख मन अथवा मूर्ख प्राणी, तूने अनेक बार जन्म मरण जन्म मरण का चक्र भोगा है और तेरा हृदय अनेक प्रकार के कर्मों की कीचड़ में संता रहा है। तेरा मन इस अहंकार रूपी कीचड़ से मलिन हो गया है कि तू अनेक कर्मों का कर्ता है अथवा तेरा हृदय नाना कर्मों की कीचड़ में सना हुआ है। अरे मूर्ख, यह कीचड़ विवेक रूपी जल से ही धुल सकती है। इस तथ्य का वर्णन तो वेद और पुराण आदि ग्रंथों में भी किया गया है। यह तेरी मूर्खता ही है कि तू अपने परम हितैषी भगवान प्रभु श्री रामचंद्र जी जैसे स्वामी को भूल रहा है, जो पिता और गुरु की तरह तेरा कल्याण कर सकते हैं। अरे मूर्ख, तो अब भी उनको प्रसन्नतापूर्वक अपने हृदय में धारण कर लो, अन्यथा तेरा जीवन नाना प्रकार के जप तप और अन्य देवी देवताओं की पूजा करने रूपी कुएं खोदने में ही व्यतीत हो जाएगा, जबकि तुझको कभी भी शांति नहीं मिल पाएगी, कभी भी तेरी प्यास नहीं बुझ पाएगी। यहाँ कहने का तात्पर्य है कि तेरी अभिलाषाओं की पूर्ति तो सिर्फ और सिर्फ सिर्फ एकमात्र प्रभु श्री रामचंद्र जी के भजन से ही होगी। जय श्री राम।